किस जानवर की सेवा किस तरीके से की जाए आज की सुड़े में हम यही बात करने वाले हैं कि आप किस परकार ऐसे जीव जन्तूओं की सेवा करेंगे और अपने भाग्या में करेंगे व्रद्धी हमारे धर्म हमारे संस्कृति में जानवरों का भी बहुत महतो है कोई भी पुरान उठा लीजी या फिर हिंदू सास्त्र हर किसी गरंथ ने यही कहा है कि भई जानवरों की सेवा करोगे तो आपको इसका बहुत बड़ा फल मिलेगा और आप कोशिस भी करते हैं लेकिन मुख् जानवरों की सेवा किस तरीके से की जाए आज की सुड़े में हम यही बात करने वाले हैं कि आप किस परकार ऐसे जीव जन्तूओं की सेवा करेंगे और अपने भाग्य में करेंगे व्रधी उससे पहले मैं आपसे कमेंट में पूछना चाहूंगा कि आप बताएं आप किस जानवर की सबसे जादा सेवा करते हैं चलते हैं हमारी वीडियो की और सबसे पहले हम बात करेंगे चीटियों की तो मैं आपको बता दूँ चीटियों का भी अपना अलग महतव होता है और आपने देखा होगा कि दो तरीके की चीटिया होती है एक लाल चीटिया होती है और और हमारे हिंदु सास्तों में कहा गया है चीटियों को अगर आप खाना खिलाते हैं आटा डालते हैं उनके लिए तो ये बहुत बड़ा धर्म है आपकी अकाल मिर्तियों से आपको बचाता है और आपके भागे में व्रद्धी करता है हमारे पुरंतों में ये भी बताया गया है कि इनसान पर अगर बहुत जादा करजा हो जाए तो चीटियों को अगर आटे में चीनी डाल कर खिलाए तो करजा कम हो जाता है देखिए वैसे तो लाल चिटी आसुब मानी जाती हैं लेकिन अगर आपको लाल चिटीों की लाइन मिल जाये जो मुझे अंदर अंडे दबा कर चल रही हो तो इससे जादा सुब चीज आपके लिए कुछ भी नहीं हो सकती दोस्तो अब बात करते हैं कुट्टे की देखिए अगर आप प्रति दिन रोजाना कुट्टे को भोजन खिलाते हैं तो आपके दुस्मन आपसे दूर ही रहेंगे ये बात हिंदू सास्तरा में कही कही है ये बात हमारे पुरानों में कही कही है कुट्टे की सेवा करने से बहु खराब हो जाता है तो समझ लेजिए चलता पानी वापस से आ जाएगा उन पर बैठे वे इनसान को कुत्ता खाट खाएगा किस्मत के इतने बुरे दिन आएंगे कि आपको समझ नहीं आएगा बनता काम कैसे बिगड़ गया भरकत में कैसे रुकावट आ गई तो कुत्त पक्षियों को दाना डालें जितना पक्षियों को आप दाना डालेंगे समझ के चलिए उतनी ही बरकत आपको अपने वयापार में मिलेगी और देखे अगर आप सफलता चाहते हैं जिन्दगी में वरद्दी चाहते हैं आप चाहते हैं कि लोग आपको जाने फेम अगर आप तो आपकी जिन्दगी के सारे कष्ट दूर हो जाते हैं आपने जितने पाप किये हैं वो खत्म हो जाते हैं तो गाय को खाना खिलाना बेहद सुब माना गया और आपने देखा भी होगा, बहुत से घर ऐसे हैं जो गाय पालते हैं सिर्फ उसकी सेवा करने के लिए कुछ लोग ऐसे हैं जो दूद निकालते हैं बेशते हैं लेकिन कुछ लोग बस सेवा करने के लिए पालते हैं क्योंकि उन्हें पता है गाय का कितना बड़ा महतव है दोस्तों ये वो जानवर है जो आपकी जिन्दगी बदल सकते हैं और जो मैंने बाते बताएं हैं वो भी ध्यान रखे उसी तरीके से आपको इनकी सेवा करनी है अब जल्दी से बताजीजी कि सबसे पहले आप क्या करने वाले हैं और कमेंट में ये बताएं कि आपको और किस जानवर के बारे में जानना है डेफिनिटल इस वीडियो का पार्ट टू भी मनाएंगे और ये वीडियो गर पसंद आयो पार्ट मन पसंद आयो तो लाइक कीजे शेर कीजे सब्सक्राइब कीजे बेल आइक इन दबा दीजे ताकि अगली अपडेट आपके पास झाल